छोड़ के चली जाओगी, याद आऊँगा जाने जाना।
बिहार के समस्तिपुर का निवासी अमरजीत जयकर आजकल खूब सुर्खियों में है। दरअसल अमरजीत का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। लोग उनकी आवाज की तारीफ करते नहीं थक रहे। उनका कहना है कि वो कोई बड़े ऑफर मिलने पर ही मुंबई जाएंगे। अभी वो अपने घर से सिंगिंग कर रहे हैं। उन्हें जब अपने वीडियो के ट्विटर पर वायरल होने के बारे में पता चला तो उन्होंने बताया कि उनको काफी खुशी हुई।
मोड़ लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, आता नहीं यकीन क्या से क्या हो गया, किस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया।
अमरजीत का कहना है कि वह बीए फर्स्ट ईयर में है, लेकिन उनका मेन फोकस सिंगिंग पर है। वह स्टेज शो भी करते हैं। उनका कहना है कि गाने की शुरुआत तब हुई जब उन्होंने बड़े घरों के फंक्शनों में गाना गाना शुरू किया। वो यहाँ वेटर के काम के लिए जाते थे, जिसके बदले 200 से 250 रुपए मिलते थे। इसी दौरान वो स्टेज पर गाना भी गाते थे। यहीं से उन्हें सिंगिंग का अनुभव मिला। वो यहाँ वेटर का काम करने इसलिए जाते थे ताकि गाने का मौका मिल सके। वो एक शो में भी गए हैं और विजेता बने हैं। अमरजीत का कहना है कि उनका सपना है इंडियन आइडल के मंच पर जाना। हालांकि एक दफा वह इसके तीसरे राउंड से बाहर हो गए थे।
नमस्कार, प्रणाम। मेरा नाम अमरजीत जयकर, बिहार समस्तीपुर से। मुझे बहुत खुशी हो रही है ये बात बताते हुए कि सोनू सूद सर के तरफ से आ, उनके टीम के तरफ से मेरे को कॉल आया था कि आप आ जाओ यहाँ पे। तो मैं बहुत खुश हूँ, सर ने मेरे को बुलाया है और मैं सर को क्या बोलूँ, मतलब मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद सर, क्योंकि आपने एक छोटे से कलाकार को जो एक गांव में है, गांव में गाता है, खेत में, खलिहान में, ऐसे ही, जिसके ऊपर कोई aaj tak ध्यान नहीं दिया है, तो सर आपने मेरे ऊपर ध्यान दिया और बहुत सारे लोगों ने ध्यान दिया सर। मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। जल्दी सर मैं आपके पास आता हूँ मिलने। प्रणाम।
जिंदगी ने मोड़ लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, रुख जिंदगी ने मोड़ लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, आता नहीं यकीन क्या से क्या हो गया, किस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया।
परिवार के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा, परिवार में माता पिता, भाई बहन और दादा दादी हैं। पिता का सलून है। वो अपने पिता को देखकर प्रेरित होते हैं। वो टूटी दुकान देखते हैं, वहां बैठकर सोचते हैं कि ये क्या हो रहा है। उनका कहना है कि वह सरकारी नौकरी नहीं करना चाहते, क्योंकि उनके पिता इतनी पढ़ाई करने के बाद सरकारी नौकरी में नहीं जा सके और दुकान संभाल रहे हैं। ऐसे में वो बस अब अपनी आवाज के दम पर कुछ करना चाहते हैं। हालांकि गाने की वजह से ही लोग उन्हें खूब ताने भी मारते हैं।
इंसाफ कर दो, मुझे माफ कर दो, इतना ही कर दो करम। हो दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम।